मित्रों नमस्कार, आप सभी को Dhanteras की हार्दिक शुभकामनाएं। आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए है कि इस वीडियो में मैं आपको Dhanteras के विषय में पूरी जानकारी देने जा रहा हूँ। Dhanteras क्यों मनाते हैं, Dhanteras की क्या समयावधि रहेगी, Dhanteras की पूजन की क्या विधि है, Dhanteras के क्या महत्वपूर्ण मंत्र हैं जिनका उच्चारण करके आप धन प्राप्त कर सकते हैं, आज के दिन आपको क्या खरीदना चाहिए, क्या नहीं खरीदना चाहिए, Dhanteras की क्या कथा है जिसे सुनने से आप धनी हो सकते हैं, यम दीपक क्या होता है, यम दीपक क्यों जलाना चाहिए, आदि आदि की तमाम जो जानकारियां हैं वो मैं इस एक ही वीडियो में लेके आया हूं। ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और इस वीडियो से लाभ उठाइए, क्योंकि मैं पूरी जानकारी एक ही वीडियो में देने जा रहा हूं। इसलिए पूरे पेशेंस के साथ आप इस वीडियो को यदि देखते हैं, सुनते हैं तो मेरा ये दावा है कि आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। मित्रों, हम विषय पर बात करने से पहले एक निवेदन मैं आपसे ज़रूर कर दूं, और वो निवेदन यह है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और लाइक का जो बटन है उसे भी दबा दें। तो आइए हम बात करते हैं Dhanteras के विषय में। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी तेरहवीं तिथि को समुद्र मंथन में भगवान धन्वंतरी का प्राकट्य हुआ। उनके एक हाथ में अमृत कलश व दूसरे हाथ में आयुर्वेद का ग्रंथ था। ऐसी भी मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी विष्णु के अंशावतार हैं, जिन्होंने संसार में चिकित्सा विज्ञान के प्रचार प्रसार हेतु अवतार लिया। यही मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी के प्रकट होने की खुशी में Dhanteras का त्यौहार मनाया जाता है। हमारे यहाँ प्रसिद्ध कहावत भी है, पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर में माया। अतः बेहतर स्वास्थ्य वाला व्यक्ति ही धन अर्जन कर सकता है। इस दिन धन के देवता कुबेर जी और धन की देवी माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन खरीदे गए पात्रों बर्तनों के कारण घर में तेरह गुना समृद्धि बढ़ती है और व्यक्ति को धन का अभाव महसूस नहीं होता। इस वर्ष Dhanteras की क्या समयावधि रहेगी, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर सन 2023 को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 11 नवंबर सन 2023 को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट पर समाप्त होगी। मित्रों, चूँकि Dhanteras का पर्व केवल प्रदोष काल में ही मनाया जाता है, अतः Dhanteras दिनांक 10 नवंबर शुक्रवार को ही मनाया जाएगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Dhanteras पूजन का जो शुभ मुहूर्त है वो क्या है, यानी आपको Dhanteras की पूजा किस समय करनी चाहिए। Dhanteras पूजन का जो शुभ मुहूर्त वो है साय पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से रात्रि सात बजकर चौवालीस मिनट तक, और dhanteras की पूजा प्रदोष काल जो रहेगा वो रहेगा पाँच बजकर तीस मिनट से रात्रि आठ बज के आठ मिनट तक। तो बेहतर ये रहेगा कि आप dhanteras की पूजा प्रदोष काल में ही करें। अब मैं आपको बताऊंगा कि पूजन की क्या विधि है, यानी आपको किस विधि से पूजा करनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया, Dhanteras को हम कुबेर देव और माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं। आपको प्रदोष काल में संभवतः पूजा करनी चाहिए। इसके लिए आप दो चौकियां ले लें, दोनों पर लाल कपड़ा बिछा दें। एक चौकी एक चौकी पर कुबेर देव की प्रतिमा को स्थापित करें एवं दूसरी चौकी पर माँ लक्ष्मी की मूर्ति को स्थापित करें। अब मैं बारी-बारी दोनों की पूजन विधि का वर्णन करता हूँ। सबसे पहले मैं कुबेर देव की पूजन विधि बताता हूँ। सबसे पहले आप तेरह दीपक जला लें। चौकी पर लाल रंग का वस्त्र बिछा दें, कुमकुम से लाल कपड़े पर स्वास्तिक का निशान बना लें और स्वास्तिक पर कुबेर देव की मूर्ति या फोटो स्थापित करके अक्षत, फूल, फल एवं सात प्रकार के धान्य, जिसमें गेहूं, उड़द, मूंग, चना, जौ, चावल और मसूर आदि को अर्पित करें। वस्त्र के रूप में मौली अर्पित करें, कोई भी आभूषण अर्पित करें, नारियल अर्पित करें, धूप, दीप, नैवेद्य आदि अर्पित करें, सफ़ेद रंग के मिष्ठान का भोग लगाएं और इन मंत्रों का जाप करें। यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्याविधि पतये धन धान्य समृद्धि में देही दाप्य स्वाहा। या फिर आप इन कुबेर बीज मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। ओम श्रीं ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
दूसरा जो बीज मंत्र है वो है ओम ह्रीं श्रीं क्रीं श्रीं कुबेराय अष्टलक्ष्मी मम ग्रहे धनम पुरय पुरय नमः। तो ये थी कुबेर की पूजा। अब मैं आपको माँ लक्ष्मी की पूजन विधि बताता हूँ। चौकी पर लाल रंग का वस्त्र बिछा लें, स्वास्तिक का निशान बनाकर अक्षत डालें और कलश स्थापित करें। माँ लक्ष्मी की मूर्ति या चित्र को भी रख लें। नारियल को लाल रंग में, लाल रंग के वस्त्र में लपेटकर कलश पर रखें। घी का दीपक जलाकर चौकी पर रखें। माँ लक्ष्मी के समक्ष धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प, फल, पान और सुपारी अर्पित करें। माँ लक्ष्मी को खीर।